अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या आपने ऐसी शादी अटेंड की है जिसमें कुछ अनोखा और हटकर हो? उहुं, हम खाने पीने की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं अनोखेपन की, जो आपको आम शादियों में नजर नहीं आएगा। तो उन शोबिज़ सितारों की शादियों में आखिर ऐसा क्या है जो कि नॉर्मल शादियों में देखने को नहीं मिलता? तो जानने के लिए हमारी इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मनाल की शादी। एक साल कबल अदाकारा मनाल खान और एहसन मोहसिन इकराम के शादी की तकरीबात का आगाज आठ सितंबर से कराची में हुआ था और दोनों की माइयों और मेहंदी की तकरीब की वीडियोस और तस्वीर खूब वायरल हुई थी। उनकी शादी की तकरीब दस सितंबर बरोज़ जुमे को मुनक्किद हुई, जिसमें उनके रिश्तेदारों, दोस्तों और शोबिज़ शख्सियात ने शिरकत की। दोनों की शादी की तकरीब में ऐमन खान और मुनीब भट्ट ने भी परफॉर्मेंस की, जबकि अदाकारा की करीबी सहेलियों किंजा हाशमी, सबूर अली, आमना इलियास, अरीबा हबीब और दीगर अदाकाराओं ने भी शिरकत की। बारात में एहसन मोहसिन इकराम ने स्याह रंग जबकि मनाल खान ने रिवायती सुर्ख रंग का लिबास पहन रखा था। मनाल खान का उरूसी लिबास अंस इबरार ने डिजाइन किया था, जिसके साथ उन्होंने अली जावेरी ज्वेलर्स के तैयार करदा जेवरात पहने। बेपनाह पैसे का ज़िया और हल्ला गुल्ला होता रहा। ऐमन की शादी। मनाल की बहन ऐमन की मुनीब भट्ट से शादी की तकरीबात पर जहां कुछ लोगों ने दोनों की तारीफ की थी, तो वहीं बहुत से अफराद ने उन्हें तनकीद का निशाना भी बनाया था। मंगनी के बाद उनकी शादी की दस तकरीबात मुनक्किद हुई। ये उनके घर की पहली शादी थी, जबकि मुनीब के घर की आखिरी शादी थी और यही वजह है कि दोनों उसे बहुत खास बनाना चाहते थे। शादी की तकरीबात की ज्यादा तादाद की वजह से शादी को तकरीबन दो साल का अरसा गुजर जाने के बावजूद ऐमन खान और मुनीब भट्ट के हवाले से कहा जाता है कि उन्होंने तकरीबात पर बहुत ज्यादा रकम खर्च की थी। सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी खबरें भी वायरल हुई थीं कि उन्होंने शादी पर करोड़ों रुपए खर्च किए थे। इस पर ऐमन खान ने कहा कि हम दोनों हनीमून पर गए हुए थे और ये खबर सुनकर हम हैरत ज़दा रह गए कि हमने शादी पर सत्तर करोड़ रुपए खर्च किए हैं। ऐमन खान ने वजाहत करते हुए कहा कि ये एक अफवाह है। ताहम मुनीब भट्ट और ऐमन खान ने ये नहीं बताया कि शादी की दस तकरीबात में उन्होंने कितने पैसे खर्च किए थे। मतलब दाल में कुछ तो काला है। सबूर अली की शादी।
अली अंसारी और सबूर अली की शादी की तकरीबात का आगाज तीन जनवरी से हुआ था। दोनों के मायों की तकरीबात पाँच जबकि मेहंदी की तकरीबात छह जनवरी को हुई थी। दोनों ने सात जनवरी की दोपहर को निकाह किया, जबकि आठ जनवरी को सबूर अली की रुखसती हुई और दस जनवरी को उन्होंने वलीमे की तकरीब मुनक्किद की। सबूर अली की शादी पर उनकी बड़ी बहन सजल अली को अपने शौहर अहद रजा मीर के बगैर देखा गया, जिस वजह से सोशल मीडिया पर उनके दरमियान इख्तलाफात और अलहदगी की खबरें भी वायरल हुई। इसके अलावा सबूर अली की शादी की तकरीबात के दौरान डांस करने की अदाकारा अमर खान की वीडियो भी खूब वायरल हुई थी, जिस पर लोगों ने उन्हें तनकीद का निशाना भी बनाया। हिबा बुखारी की शादी। पाकिस्तान की खूबरू फनकार जोड़ी अदाकारा हिबा बुखारी और अदाकार आरेज अहमद की भी शादी हो चुकी है। मेहंदी पर वो सरसों के रंग की खूबसूरत फ्रॉक और फूलों का जेवर पहने नजर आ रही हैं। अदाकारा हिबा बुखारी और उनके शौहर अरीज अहमद के दरमियान निकाह के अगले ही दिन लड़ाई हो गई। वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर हुई। वीडियो में हिबा और अरीज दुल्हा दुल्हन बने हुए गाड़ी में जा रहे हैं और इस दौरान दोनों के दरमियान बहुत ही क्यूट फाइट हो जाती है। हिबा अपने शौहर से पूछती हैं, मैं तुम्हें कितनी बुरी लगती हूँ, जिस पर अरीज कहते हैं, इतनी कि मैंने तुमसे शादी कर ली। इसके बाद अरीज अपनी नई नवेली दुल्हन से शिकवा करते हुए नजर आते हैं कि तारीख गवाह है, तुम निकाह के अगले दिन मुझसे लड़ी हो। सना जावेद की शादी। उमैर जसवाल और सना जावेद ने अचानक शादी का ऐलान किया था। बहुत ही करीबी लोग इनवाइट किए। सना जावेद और उमैर जसवाल ने अपने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट्स पर शादी की तस्वीर शेयर की, जिसमें दोनों शादी के मलबूसात ज़ेब तन किए एक दूसरे का हाथ थामे मुस्कुराते हुए नजर आए। तस्वीर के कैप्शन में दोनों ने अल्हम्दुलिल्लाह भी लिखा। सारा खान की शादी। वैसे तो सेलिब्रिटीज की शादी, ब्याह और मंगनी की खबर सुनकर मुबारकबाद और नेक तमन्नाएं भेजने का सिलसिला शुरू हो ही जाता है, मगर इस खबर से पाकिस्तान की सोशल मीडिया फैमिली को कुछ ज्यादा ही खुशी हुई। उसकी एक वजह सारा खान का वो बंधन था जो टूट गया था। इस बंधन के टूटने पर बहुत से सार्फिन की सारा खान के साथ हमदर्दियां बढ़ गई थी। अदाकारा सारा खान की फलक शबीर से पहले अदाकार आगा अली के साथ शादी होने के चर्चे थे और दोनों ने एक साथ स्क्रीन पर काम भी किया। अब तो खैर सारा खान एक बेटी की मां हैं। सजल अली और फिरोज खान की शादी।
हालिया शादियों की तलाक समेत बात की जाए तो सबसे पहले सजल और अहद के नाम आते हैं, जिन्होंने चौदह मार्च दो हज़ार बीस को शादी की। उनके दरमियान काफी अरसे से दोस्ती थी। उनकी शादी ऐसी शादी कही जा सकती है जिसका इंतजार उनके मदाह बेसब्री से कर रहे थे। इस जोड़ी ने भी निहायत ही सादगी से शादी की, जिसमें करीबी रिश्तेदार और चंद एक दोस्तों ने शिरकत की। सजल अली अहद से कब्ल फिरोज खान की मंगेतर रह चुकी हैं। उनकी शादी की खबरें खासी आम थीं, लेकिन ये रिश्ता किन वजूहात की बिना पर खत्म हुआ, इस पर आज तक न फिरोज खान ने बात की और ना ही सजल अली ने। इन दोनों का रिश्ता खत्म होने का ऐलान खुद फिरोज खान ने किया, जबकि सजल अली ने कभी इस हवाले से कोई तबसरा नहीं किया। उन्होंने एक मर्तबा सिर्फ इतना कहा था कि जोड़े आसमान पर बनते हैं, इंसान जमीन पर जो मर्जी सोचता रहे, होता वही है जो खुदा को मंजूर होता है। यूं सजल अली और फिरोज खान दोनों जिंदगी में आगे बढ़े। फिरोज खान भी शादी के बंधन में बंध गए और सजल अली ने भी अहद की सूरत में अपना जीवन साथी तलाश कर लिया, लेकिन बहुत ही जल्द दोनों कपल्स अलग हो गए। सजल और अहद की तलाक तो सोशल मीडिया न्यूज बन गई, जबकि फिरोज खान की तलाक ढकी छुपी ही है। उशना शाह की शादी। उशना शाह की शादी है कि शैतान की आंत खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। ये इस लिहाज से मुनफरिद थी कि शादी में हीरोइन को नाजेबा लिबास पहनने पर रज कर लानत पड़ी। उशना शाह और ऑस्ट्रियन नजाद गोल्फर हमजा अमीन गुज़िश्ता रोज शादी के बंधन में बंध गए। तकरीब की वायरल वीडियोस और तस्वीर देखकर सोशल मीडिया पर सार्फिन ने उशना शाह को तनकीद का निशाना बनाया, जिस पर उन्होंने ट्रोलिंग करने वालों को आड़े हाथों ले लिया। मरकजी तकरीब में उशना ने गहरे सुर्ख रंग के इंडियन स्टाइल के लहंगा चोली का इंतखाब किया था, जबकि दुल्हा मियां रिवायती शेरवानी और कुल्ला में मलबूस नजर आए। इस तकरीब के दौरान ही सोशल मीडिया पर उशना की दुल्हा के साथ भंगड़ा सॉन्ग्स पर डांस की वीडियोस और तस्वीर गर्दिश करने लगी, जिन्हें देखते ही सारिफीन ने तबसरों के लिए कमर कस ली। अपने खिलाफ तनकीद का तूफान देखकर उशना ने इंस्टा उशना ने इंस्टा स्टोरीज में ऐसा करने वालों को खरी खरी सुना दी। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि ड्रामास पर मुबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।